नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दर्पण और आप देख रहे हैं IBN24 news. दोस्तों, हमेशा हमारा प्रयास रहता है कि किसी की कोई चीज़ खो जाती है तो हमारे पास जो है Karnal की जनता है, आसपास की जनता है, वो ले आती है और हमारा प्रयास रहता है कि वो चीज़ उसके मालिक तक पहुंच जाए। और आज भी एक शख्स हमारे पास किसी का पर्स लेकर आए हैं, जेंट्स पर्स है वो, जो कि उन्हें आसपास के इलाके से ही मिला है। और यहाँ पर आपसे अपील है इस वीडियो को शेयर करें ताकि उसके मालिक तक जो है वो पर्स जो है उसका पहुँच जाए। सबसे पहले हम बात करते हैं इन शख्स से। आपका क्या नाम है, कहाँ रहते हो आप?
मेरा नाम रोहित कुमार है सर, मैं कुटेल गांव से बिलोंग करता हूँ और लिबर्टीपुरम में जॉब करता हूँ मैं।
अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो ये जो पर्स है कहाँ से मिला आपको?
ये मेरे को महाराणा प्रताप चौक से 12 बजे के आसपास मिला था।
महाराणा प्रताप चौक, ये जूंडला गेट के पास ही पड़ता है Karnal के,
हाँ, महाराणा प्रताप चौक, हाँ जी, वो मीरा घाटी के पास पड़ता है।
मीरा घाटी के पास ही पड़ता है।
हाँ, मैंने उसको आवाज़ भी लगाई, बल्कि फॉलो भी किया, वो स्कूटी पे थे, वो निकल गए।
अच्छा, आपके सामने गिरा है कि वो स्कूटी पर जा रहे थे?
मैं बुलेट पे था। हाँ, मेरे सामने गिरा था। हाँ, स्कूटी पे जा रहे थे, लेकिन वो निकल गए ना, मेरे को उसका नंबर देखा स्कूटी का, वो निकल गए।
अच्छा,
मेरे को, मैं उसको मीरा घाटी तक देखने भी गया।
अच्छा,
फिर मैंने पर्स खोल के देखा, उसमें पैसे थे, कुछ पैसे थे, उसके डॉक्यूमेंट थे वो, लेकिन उसका कोई कॉन्टैक्ट नंबर नहीं मिला।
ठीक है। जी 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 जी। तो आपको बता दें कि ये एक पर्स है। सारी जानकारी के बाद आपको बता दें कि ये एक पर्स है जो कि इन्हें मिला है महाराणा प्रताप चौक जो है वहीं से मिला है Karnal के।
विकास नाम है।
आप देख सकते हैं काले रंग का ये पर्स है। और फिलहाल इसमें ज़्यादा जानकारी हम नहीं देंगे क्योंकि कुछ जानकारी जो उसका मालिक है वो खुद देगा। लेकिन फ़िलहाल हमारे पास बता दें इसके अंदर आधार कार्ड है उनका और इसके अलावा एक आधे दस्तावेज़ जो है वो और हैं, उसके द्वारा जो है ये साफ तौर पर पता जो है चल जाएगा कि मालिक जो है इनका कौन है। सबसे पहले आपको बता दें कि इसमें कुछ पैसे हैं, तो इसमें कितने रुपए हैं कुल ये भी आपको
ये 1500 रुपये है सर, 500 500 के। और ये एक नेपाली नोट है सर 50 रुपये का, ठीक है। और कुछ ये पुरानी करेंसी है इसमें, ये 1-2 रुपये की है।
जी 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 जी।
हाँ, और ये इसके डॉक्यूमेंट है जी।
तो यहाँ पर आपको बता दें कि
ये वैक्सीनेशन की है सर, और इसका आधार कार्ड है।
ये वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट भी इसके अंदर है जिसमें नाम आ रहा है विकास। ये देख लीजिए, नाम इसमें आ रहा है विकास, वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर लगाया हुआ है।
और दो ATM है सर।
और दूसरा जो है आपको बता दें कि एक आधार कार्ड है जिसके अंदर ये नाम आ रहा है विकास, तो यानी कि विकास ही है कोई जिनका ये पर्स है। और इसमें जो एड्रेस आ रहा है वो एड्रेस भी आपको बता दें, इसके अंदर एड्रेस आ रहा है house number 557 Jundla gate, Shyam गली, नज़दीक फायर स्टेशन, वार्ड नंबर 15, Karnal. और ये आ रहा है, ये देख लीजिए पीछे एड्रेस भी इसके अंदर दिया गया है। तो यहाँ पर नाम विकास है। और यहाँ पर जो है फ़िलहाल आपसे अपील है इस वीडियो को अगर आप शेयर करें तो इसके मालिक तक जो है जल्दी जानकारी पहुंच जाएगी। हालांकि उम्मीद है क्योंकि हमारा भी ऑफिस जो है वो बिल्कुल नज़दीक ही पड़ता है इस इलाके के। और यहाँ पर बता दें कि एक और भी यहाँ पर जो ये कुछ आरोग्य योजना का उनका कुछ कार्ड है यहाँ पर, वो भी यहाँ पर विकास के नाम का ही है। तो यहाँ पर ये चीज़ें हैं। हालांकि इसके अंदर बीच में कुछ और भी बता दें कि कुछ कार्ड्स हैं वो हम फ़िलहाल जो है उनको बता दें कि वो हम नहीं बताना चाहेंगे, वो खुद वो बता देंगे, जानकारी दे देंगे।
2 ATM।
हालांकि साफ तौर पर ये तो पता लग गया है, लेकिन कई बार जब दस्तावेज़ नहीं मिलते हैं, फिर हम उनसे और पहचान पूछते हैं, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे दस्तावेज़ मिलते हैं जो उनके काम के होते हैं, कुछ जो किसी ने खोल कर पैसे निकाल लिए होते हैं, क्योंकि ये पता नहीं होता ये अभी फ़िलहाल जिस तो जब ये गिरा उसी समय आपने उठा लिया था, ये उसी समय उठा लिया, उसी टाइम उठा लिया था।
हाँ जी सर, जब उसी टाइम होता है।
तो कई बार जो एक पर्स है वो कई लोगों के हाथ भी लग जाता है, ऐसा भी हो जाता है।
वो एक रिक्शा वाला था जो उससे छीन लिया था मैंने वो।
तो ये इसको पहले किसने उठाया था?
हाँ, एक रिक्शा वाला भी आ गया था उस टाइम, 2-3।
ई रिक्शा वाला।
हाँ, ये रिक्शा वाला आ गया था, उससे मैंने छीन लिया ये।
अच्छा, ठीक है ठीक है
वो थोड़ी ड्रिंक्स ही कर रहा था जी। हाँ, इसलिए मैंने उसे छीन लिया, भाई किसी भाई का होगा उससे तक पहुंचा देंगे।
ठीक है ठीक है ठीक है। तो यहाँ पर जो है जिस तरीके से इन्होंने बताया कि एक ई रिक्शा वाला था, उससे इन्होंने ये वो पर्स छीना और अपने पास रखा और फिर सीधा हमारे ही दफ्तर ये पहुँचे हैं। और उनके जो मालिक हैं, बता दें कि उनका नाम विकास है और बाकी कुछ और चीज़ें भी इसके अंदर हैं। हालांकि एड्रेसिंग इसके अंदर आ चुकी है, पैसे भी हमने बता दिए हैं और उसमें कुछ ATMs हैं, उनकी हम जानकारी जो है वो आपको नहीं देना चाहेंगे। और बता दें कि इसके अंदर लगभग 2 ATM जो हैं वो इसके अंदर दिख रहे हैं। और यहाँ पर बाकी कुछ और यहाँ पर जो है कुछ कार्ड भी यहाँ पर उनके पास हैं, कुछ रेस्टोरेंट्स के कार्ड भी इनके पास हैं यहाँ पे, और उनका पैन कार्ड भी यहाँ पर है। तो पैन कार्ड में भी नाम विकास ही आ रहा है। तो आपसे प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें। और फ़िलहाल बाकी पर्स के अंदर कुछ रुपए हैं और इसके अलावा कोई एक आधा और दस्तावेज़ भी इसके अंदर है, वो ना जाने किस चीज़ का है, तो वो भी एक बार देख लेते हैं। तो ये इनके पास कोई स्लिप है और यहाँ पर जो है फ़िलहाल ये कुछ driving, हाँ, कुछ इनके पास कोई FI report की कोई इनके पास कोई रिसिप्ट है इनके पास।
FIR
तो यहाँ पर जो है फ़िलहाल उम्मीद करते हैं कि जल्दी ही जो इसके मालिक हैं वो हमारे ऑफिस से इसे ले सकते हैं। आप इसे खुद अपने पास रखना चाहेंगे या यहाँ पे कैसे?
सर आप दे दीजिए।
तो यहाँ पर जो है फ़िलहाल ये हमारे दफ्तर में ही रहेगा। और इसके जो मालिक हैं, बता दें मालिक जो कि अभी फ़िलहाल झुंडला गेट के बताए गए हैं, नाम विकास है और उनका पर्स जो है इन्होंने, और कितनी देर पहले ऐसे आपने देखा था ये पर्स, अभी कितने टाइम हुआ है ये आपके पास अभी पकड़े हुए?
ये 12 बजे के आसपास की बात है।
अच्छा, 12 बजे के आसपास की।
हाँ, उस समय मेरे को कोई अर्जेंट काम था मार्केट का, वो मेरे को पहुंचाना था लिबर्टी कंपनी में।
ठीक है ठीक है।
उसके बाद मैंने दोबारा कोई काम मिला तब मैं Karnal में आया हूँ, तब आपसे कांटेक्ट किया है मैंने।
हाँ। तो यहाँ पर जिस तरीके से ये पर्स मिला है, इनसे कुछ जानकारी भी लेंगे। आप जिस कंपनी में काम करते हैं वहाँ पर आपकी तनख्वाह कितनी है?
मेरी 12,000 रुपये तनख्वाह है।
12,000 रुपये तनख्वाह है।
हाँ जी, हाँ जी।
तो 12,000 रुपये तनख्वाह तो आज के समय में बहुत ज़्यादा नहीं होती है। ये है कि बस घर चलाने वाली बात होती है रगड़ रगड़ के। तो आपके मन में नहीं आया ठीक है 1500 रुपये कोई बात नहीं, 1500 में क्या उसका जाना है?
वो तो देखो जी, हर तरह के व्यक्ति हैं यहाँ पर, कोई किसकी सोच नेगेटिव होती है, किसी की पॉजिटिव भी होती है, कोई सामान लेके रख भी लेता है, लेकिन थोड़ा देश के हित में ईमानदारी दिखानी चाहिए, ठीक है। किसी का कोई ज़रूरी अगर कोई सामान मिल जाता है तो उसको उसके घर तक पहुंचा देना चाहिए।
जी जी जी। तो यहाँ पर इसमें ये चीज़ ज़रूर पता चलती है कि हमारे देश में हर तरह का इंसान है। ऐसा इंसान भी है जो जिसका पेट भरता ही नहीं है, वो चाहे जितना खा ले, जितनी रिश्वतें खा ले, कोई हो, कोई भी ऐसा व्यक्ति हो, चाहे वो कोई पॉलिटिशियन हो, चाहे कोई अधिकारी हो, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो 10,000 रुपये, 8,000 रुपये, 6,000 की नौकरी करते हैं और हमारे यहाँ पर पर्स लेकर आते हैं कि इसमें 4,000 रुपये हैं। पहले ही एक पनवाड़ी की दुकान चलाने वाले व्यक्ति को उसमें काफ़ी ज़्यादा रुपये भी थे, कुछ दस्तावेज़ भी थे, हालांकि दस्तावेज़ उसके काम के नहीं थे लेकिन रुपये काम के थे। और वो पर्स भी उन्हें रात के अंधेरे में मिला था, लगभग 9 बजे के आसपास, जिस समय उन्हें कोई देखने वाला नहीं था, तब भी उन्होंने वो पर्स हमें दिया और उसके बारे में हमने जब खबर बनाई, उसके मालिक तक हमारी जो जानकारी पहुंची और फिर हमने उनको पर्स हैंडओवर किया। इसके अलावा भी उन्होंने खुद कॉल करके हमें पूछा, सर क्या उन्हें उनका पर्स वापस मिल गया? तो उन्हें बताया कि यहाँ उन्हें उनका पर्स मिल चुका है। तो आप समझ सकते हैं हर तरह का इंसान इस दुनिया में है और हम लोगों से कहेंगे कि अपनी ईमानदारी को ना छोड़ें, क्योंकि अगर हर इंसान ये सोचने लगे कि मुझे ईमानदारी से क्या फ़ायदा है, तो फिर ये देश क्या, ये दुनिया क्या, कभी भी कुछ भी जो है कोई भी इंसान सेफ नहीं है। कहीं ना कहीं ईमानदारी जिंदा है तो हम जिंदा हैं। तो यहाँ पर जो है फिर से एक बार पर्स दिखा देते हैं।
तो आपसे अपील
ये पर्स है काले रंग का, नाम विकास के नाम का है, जुंडला गेट का एड्रेस आ रहा है और कहीं भी इसके मालिक हो जल्दी से जल्दी संपर्क करें, उन्हें कोई जानने वाला हो तो उन्हें जानकारी ज़रूर दे दें, क्योंकि दस्तावेज़ जो है काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। पैसों से ज़्यादा आजकल दस्तावेज़ ज़रूरी होते हैं, क्योंकि उनके लिए काफ़ी ज़्यादा भागदौड़ करनी पड़ती है। महज़ कोई 1000, 2000, 3000, 4000 रुपये भी हों तो वो भी आदमी मैनेज कई बार कर लेता है, लेकिन दस्तावेज़ खासे परेशान करते हैं। तो फिलहाल अपील भी है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। और यहाँ पर जब आपके पास ये पर्स आया, वैसे आपको अंदर से लगा कि मैं इसका कुछ कर लूँ या क्या ना कर लूँ, मन में कुछ?
नहीं भाई, मैंने पहले भी ऐसे कहा, एक लड़के का मैंने आईफोन दिया था, उससे पहले मैंने 2-3 आए वैलेट दे चुका हूँ मैं।
अच्छा, आईफोन तो बहुत महंगा आता है, वो भी आप दे चुके हैं।
हाँ, वो भी दे चुका हूँ मैं कई बार। हाँ जी भाई, ज़रूर दे सकता।
और आम जनता से क्या कहेंगे, उन्हें भी इसी तरीके से बिहेव दिखाना चाहिए अगर किसी और की कोई चीज़ गुम हो जाए?
हाँ, एक लड़के के डॉक्यूमेंट्स थे, कॉलेज डॉक्यूमेंट्स थे, स्कूल डॉक्यूमेंट्स थे, वो भी मैंने उसको पहुँचा दिए थे भाई।
जी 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 जी। तो फिलहाल इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और फिर से जुड़ेंगे IBN24 के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद।
Thank you भाई साहब।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।